सो, इस वीडियो पे हम लोग के इंक्रीजिंग सबसीक्वेंस को Segment Tree से सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले हमने इस क्वेश्चन को डीपी से सॉल्व किया था जिसने मुझे टीएलई का रिजल्ट दिया था, राइट। तो अभी हम लोग उसी चीज को ऑप्टिमाइज करने वाले हैं। सो, उस वीडियो को आप पहले देख लीजिएगा, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, सो देखो बेसिकली ये वाला डायग्राम से आप फेमिलियर हो गए, तो यहीं पे लिखे हैं। ठीक है, डीपी में आप बेसिकली कर क्या रहे थे, तो जब आप इस वाले इंडेक्स पे होते हो, राइट, इस वाले इंडेक्स पे होते हो तो आप प्रीवियस में क्या चेक करते हो कि यार मुझसे जितने बंदे छोटे हैं उन्हीं को तो मैं यूज कर सकता हूं। यहां पर अगर फोर है तो ये अपने सभी छोटे बंदे को देखता है, थ्री टू वन, और बेसिकली यहां पर मेरे एरे पे कौन कौन से बंदे हो सकते हैं, तो यहां पर वन से लेकर के एन तक हो सकते हैं, राइट। तो दूसरे टर्म्स में आप क्या बोल सकते हो, अगर करंट एलिमेंट एक्स है, ठीक है, अगर ये अपने से स्मॉलर बंदे को ढूंढ रहा है तो आप बेसिकली वन से लेकर के एक्स माइनस वन इतने रेंज के बंदों को ढूंढ रहे हो। ठीक है, उसके बाद अगेन आप ऑपरेशन क्या करते हो, देखो आपने जब यहां पर से थ्री को ढूंढा था, ठीक है, फाइव तो छोटा नहीं है, इंक्रीजिंग सीक्वेंस नहीं बनेगा। आपने जब थ्री को ढूंढा, यहां पर के इक्वल्स टू वन पे वन रखा हुआ है तो के इक्वल्स टू टू पे रख लिया, राइट, के इक्वल्स टू टू पे टू रखा है तो के इक्वल्स टू थ्री पे डाल दिया। इस पे आपने कुछ काम नहीं किया। ठीक है, इन दोनों को क्या किया, के की वैल्यू वन है तो टू पे रख दिया, के की वैल्यू टू है तो थ्री पे रख दिया। फिर अगेन दूसरे बंदों के लिए क्या किया, तो फिर से इसके पास जो भी वैल्यू है के पे, के इक्वल्स टू वन पे, उसको आपने ऐड कर दिया के इक्वल्स टू पे, राइट। थ्री वाला वन तो था ही वहां पे, प्लस पे ये टू वाला वन भी आ गया, राइट। और यहां पर भी थ्री वाला टू था यहाँ पे, अब टू वाला जो के इक्वल्स टू टू की वैल्यू है वो यहां पर के इक्वल्स टू थ्री पे ऐड हो जाएगी, राइट। बेसिकली आप एक्चुअली में क्या करते हो, आप पहले कॉलम पे ना सर्चिंग करते हो, कॉलम पे सर्चिंग करते हो कि यार वन से लेकर के एन एक्स माइनस वन इतने के एलिमेंट्स पे ये जो डीपी बना हुआ है ना के वाला, वन से लेकर के थ्री वाला, इन सभी को सम करते जाते हो, राइट। यहां पर अगर वन टू और थ्री तीनों आपसे छोटे हैं, ठीक है, तीनों को आप बेसिकली यूज कर सकते हो। तो के इक्वल्स टू वन पे वन रखा है, यहां पर वन रखा है टोटल टू हुआ, और यहां पर वन रखा है टोटल थ्री हुआ। तो इस थ्री को आपने अपने के इक्वल्स टू टू पे डाल दिया, ठीक है। के इक्वल्स टू टू पे गए, इन तीनों पे सम किया तो टोटल सम तीन हुआ, इसको के इक्वल्स टू थ्री पे डाल दिया।
राइट। और इसी चीज को हम लोग हमने सॉल्व करने के लिए एन स्क्वायर इंटू के के कॉम्प्लेक्सिटी लगा दिया, ठीक है। इसको हम लोग इंप्रूव कैसे करेंगे, तो देखो आप बेसिकली अभी ना कुछ रेंज पे वन से लेकर के एक्स माइनस वन एक रेंज ही तो है, राइट। किसी एक पर्टिकुलर रेंज पे इन सभी नंबर्स का सम से ऑपरेशन कर रहे हो, राइट। हर एलिमेंट के पास k equals to one two three है, k equals to one two three है, वन टू थ्री है, इन सभी को सम करके अपना आंसर बना रहे हो, ठीक है। तो रेंज, एक रेंज पे सम वाला क्वेरी ये हम Segment Tree पे कर सकते हैं आसानी से, राइट। और उसमें कॉम्प्लेक्सिटी कितनी लगती है, तो लॉग ऑफ एन लगती है, जो एन स्क्वायर से तो काफी ज्यादा सही है, राइट। तो अभी ना हमने अपना क्वेश्चन को, अपने प्रॉब्लम को रिड्यूस किया थोड़ा। किस पे रिड्यूस किया, तो बेसिकली आप जिसके लिए वर्क कर रहे हो, अगर आप फाइव के लिए वर्क कर रहे हो, ठीक है, तो अपने से प्रीवियस पे वन से लेकर के फाइव के लिए वर्क कर रहे हो तो फोर तक, वन से लेकर के फोर तक जितने भी बंदे हैं उन सभी के k इक्वल्स टू वन को ऐड कर दो, k इक्वल्स टू टू को ऐड कर दो, k इक्वल्स टू थ्री को ऐड कर दो, और k इक्वल्स टू वन वाला सम को टू पे रख दो, टू वाले को थ्री पे रख दो, थ्री वाले को फोर पे रख दो। फोर है ही नहीं, ठीक है, होता तो यही काम करते हैं हम लोग, राइट। तो अभी ना एग्जैक्टली इस चीज को हम लोग Segment Tree पे अप्लाई करने वाले हैं। सो, अभी हमारा मेन फोकस क्या होगा, एक एक करके दोनों काम करेंगे। सबसे पहला हमारा टास्क ये होगा कि यार मैं इतने सेगमेंट्स का ना सम कैसे मेंटेन करूंगा, ठीक है। बेसिकली वन से लेकर के एक्स प्लस वन इतने बंदों का सम कैसे मेंटेन करके रखूंगा मैं, ठीक है। सम अगर सभी का मेरे को एक बार पता चल गया तो सम पता चल गया तो इस पे रखने पे फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी, राइट। तो एक बार Segment Tree पे देखते हैं इसे हम कैसे अचीव कर सकते हैं, ठीक है यार। तो एक एरे उठाते हैं, लेट सपोज वन टू चार लाइन कह लेते हैं, फाइव और फोर, ठीक है, फाइव और फोर भी नहीं, फोर और थ्री, वन से लेकर के थ्री तक कॉन्टिन्यूअस बंदे हैं, राइट। इनके लिए Segment Tree बनाते हैं और देखते हैं कि हम अपना काम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। ये एरे था तो यहां पर से मेरा Segment Tree शुरू होता है, इसके जस्ट ऊपर से ये एरे हो गया, इसके ऊपर से मेरा Segment Tree शुरू होगा। सबसे पहले एक नोड, सभी नोड्स के पास क्या इंफॉर्मेशन होगा, तो k इक्वल्स टू अगर तीन है, ठीक है, तो k इक्वल्स टू वन का इंफॉर्मेशन यहाँ पे, टू का यहाँ पे, थ्री का यहाँ पे, वन टू थ्री, यहाँ पर भी वन टू थ्री। अभी ये तो जीरो है, इनको हटा के इसी को यूज कर लेते हैं।
ठीक है? और क्योंकि मुझे सम रखना है राइट मुझे क्या करना है? सम करना है वन से लेकर के लेट सपोज़ थ्री का ऐसा कुछ सम करना है, या वन से लेकर के फोर या फिर टू इन बंदों का सम रखना है, ठीक है? तो अभी ना, अभी इस एरे को ना थोड़ा अलग से देखना, इस एरे को एग्जैक्टली मत समझना कि यार ये एरे और Segment Tree में थोड़ा सा डिफरेंट होना है, होने वाला है काम, ठीक है? तो ये एरे पे चार बंदे थे, बिल्कुल सही है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है? लेकिन मेरे Segment Tree पे इनका इंफॉर्मेशन इसी ऑर्डर पे नहीं रखा हुआ। मेरे Segment Tree पे ना यहाँ पर वन का इंफॉर्मेशन रखा हुआ है। देखो मेरे एरे पे क्या है, basically one two three four five इनका परम्यूटेशन है, कोई भी रिपीटेशन नहीं है, राइट। और मुझे पूरा पूरा श्योर है कि वन से लेकर के एन तक सभी बंदे हैं। तो मेरा जो Segment Tree है ना, ये बेसिकली वन का इंफॉर्मेशन यहाँ रखा है, टू का इंफॉर्मेशन यहाँ रखेगा, थ्री का यहाँ रखेगा, फोर का यहाँ रखेगा, ठीक है। और क्योंकि Segment Tree सेगमेंट्स का सम रख सकता है, उसके लिए हमें कोई ज्यादा परेशानी की नहीं बात होगी, ठीक है। ये दोनों नोड्स अभी बाय डिफॉल्ट तो जीरो हैं, सभी बंदे जीरो हैं जिसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ, ठीक है। इन दोनों का सम यहां पर हो जाएगा, सिमिलरली इन दोनों का सम यहां पर हो जाएगा, और आखिरी पे ओवरऑल सभी का सम, राइट। इसका, इसका सम यहां पे, इसका, इसका सम यहां पर, ठीक है। अब देखो मैं यहां पर काम कैसे करने वाला हूं। तो मेरा जो डीपी बना था ऐसा कुछ था, राइट। सबसे पहले मैं वन के लिए काम कर रहा था, ठीक है। तो वन से पहले ऑफकोर्स यहां पर कोई भी नहीं है। अगर मैं थोड़ा सा इसे बदल देता, अगले टेस्ट केस में इसको बदल के देख लेंगे, ठीक है। वन था, इसको क्या चाहिए, तो इसको ले देंगे वन से लेकर के वन माइनस वन जीरो, इतना सेगमेंट चाहिए जो कि एक्चुअल में वैलिड नहीं है, राइट। तो इसके लिए तो के इक्वल्स टू वन का आंसर बनेगा, टू का थ्री का नहीं बन पाएगा। के इक्वल्स टू वन पे वन आएगा, ये दोनों जीरो रहेंगे, ठीक है। देखो जब इसने अपना आंसर बना लिया ना, बेसिकली वन का आंसर मुझे पता चल गया, तो मैं अभी यहां पर जाके अपडेट करने वाला हूं। यहां पर ये सभी one two three four sequence पे रखे हुए थे, वन वाले Segment Tree के नोड जो था उस पर मैं जाके ये जो आंसर बना उसको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो यहां पर one zero zero, of course ऊपर वाले नोड भी बदल जाएंगे, तो यहां पर वन आ जाएगा, यहां पर वन आ जाएगा, ठीक है। ये वाला बंदा बंदा आंसर वाला जो है एक्चुअली में आंसर यहां पर नहीं है, ठीक है, आंसर यहां पर नहीं है, बल्कि ये जो आंसर वाला नोड होना था वो यहां पर है। टू के लिए आंसर वाला नोड यहां पर है, ठीक है। लेकिन टू पहले क्या करेगा, टू पहले वन से लेकर के वन तक का आंसर मंगाएगा, ठीक है। तो वन से वन का आंसर मंगाएगा, Segment Tree मुझे लॉग ऑफ एन पे लाके दे देगा, इधर जाएगा इधर जाएगा, ये तीनों बंदे को उठा के ले आएगा, ठीक है। टू क्या करेगा, अपना आंसर टू कैसे बनाएगा, तो यहां पर वन रखा हुआ है, तो k इक्वल्स टू टू पे यहाँ पर टू आ जाएगा, बाकी सभी बंदे ज़ीरो हैं तो ये ज़ीरो हो जाएगा, और वन पे तो वन आ ही जाता है, राइट, यहाँ पर वन आ ही जाता है। अच्छा यहाँ पर टू नहीं आएगा, यहाँ पर वन ही आएगा, आ, वन है तो वन आएगा, ठीक है। इसने अपना आंसर बना लिया, इस आंसर को जाके अपडेट कर दो, वन वन ज़ीरो, ठीक है। अब ऊपर के सभी बंदे बदल जाएँगे, टू हो गया, ये वन हो गया, ये भी टू हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, राइट। बेसिकली वन का आंसर, टू का आंसर, वन प्लस टू का आंसर, और ये पूरा पूरा वन से फोर तक का, ठीक है। इन पे अभी कोई भी काम नहीं हुआ है तो जीरो पड़े हुए हैं। फोर पे जाएँगे काम करने के लिए, अगेन मैं क्या करूंगा, तो वन से लेकर के ये बोलेगा तीन तक का मुझे सम ला के दे दो, ठीक है। वन से थ्री तक का सेगमेंट ट्री अगेन मुझे लॉग ऑफ एन पे ला के दे देगा वो, ठीक है। तो इस बार क्या आने वाला है, तो मैं पहले से ही मान लेता हूं, देखो जीरो थ्री ना इससे पहले नहीं था, राइट, थ्री से पहले नहीं था, बाद में था, तो यहाँ पर थ्री पे जीरो जीरो पड़ा हुआ है कि थ्री वाला कोई भी आंसर नहीं बनता, राइट। ये कोई भी मिस्टेक नहीं होगी, फिर यहाँ से गलती नहीं होगी, जीरो जीरो पड़ा है तो। इतने बंदे का सम करके लाएंगे तो मेरा के इक्वल्स टू जो भी बनेगा यहाँ पर बना लेते हैं, बेसिकली जीरो जीरो वाले को ऐड कर दो, वन वन वाले को, तो टू आ जाएगा। यहाँ पे के इक्वल्स टू टू वाले को ऐड करो तो आंसर है वन, तो के इक्वल्स टू थ्री पे वन यहाँ पर आ जाएगा, राइट, और वन वाले पे वन आ ही जाता है, वन टू वन, ये बन जाएगा आंसर फोर के लिए, वन टू वन, और फिर इसको अपडेट कर देंगे, वन टू वन यहाँ पर आ जाएगा, फिर अगेन यहाँ पर सम कर दो, two plus one three, one plus two three, zero plus one one, right, ये बन गया। अगेन अब तीन के लिए काम करने जाएंगे, तीन बोलेगा एक से लेकर के दो तक का मुझे सम ला के दे दो, एक से लेकर के दो तक का सम लेके आओ, तो यहाँ पर के इक्वल्स टू वन पे सम इनका पूरा पूरा दो पड़ा हुआ है, ये वाले सेगमेंट की बेसिकली बात कर रहे हैं, सम दो पड़ा हुआ है तो वो के इक्वल्स टू टू पे आ जाएगा, के इक्वल्स टू टू पे वन पड़ा है तो के इक्वल्स टू थ्री पे वन आ जाएगा, राइट, और यहाँ पर के इक्वल्स टू वन पे वन अपने आप ही आ जाएगा, तो one two one, one two one three पे आ गया। ऊपर वाले नोट्स बदल जाएंगे फिर one plus one two, two plus two four, one plus one two, two plus two four, one plus four five, zero plus two two, right. ये इंफॉर्मेशन बन गया पूरा पूरा, ठीक है। ये बेसिकली इस पूरे पूरे सेगमेंट का जितने भी नंबर थे मेरे पास वन से लेकर के फोर तक का सभी का सम बता रहा है, ठीक है। मुझे आखिरी पे क्या करना था, तो मुझे आखिरी पे ना के इक्वल्स टू थ्री वाले सभी बंदे को ऐड करना था, राइट। देखना था कितने सीक्वेंस बनेंगे जो एंड हो रहे हैं आप तीन एलिमेंट्स के बंदे जो इंक्रीजिंग ऑर्डर पे बन रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो आंसर बेसिकली क्या बता रहा है कि यार वन पे एंड होने वाला जीरो बंदे बना, टू पे एंड होने वाला जीरो बना, थ्री पे एंड होने वाला एक बना, फोर पे एंड होने वाला एक बना। तो ओवरऑल पूरे पूरे कितने बने, तो ओवरऑल पूरे पूरे सिर्फ दो ही बन पाए, ठीक है। और दो लेंथ का, दो लेंथ का इंक्रीजिंग सीक्वेंस टोटल पांच बना। मुझे ये सारे सॉल्यूशन भी पता चल गए, ऑफकोर्स हमें जरूरत नहीं थी लेकिन, ठीक है। एक बार वेरीफाई कर लेते हैं, आप थ्री के लिए वेरीफाई कर लेते हैं। तो इतने बंदे को यूज करोगे तो वन टू फोर बनेगा, वन टू थ्री बनेगा, राइट। इसके बाद और कोई भी नहीं बन सकता। वन के बाद फोर को लोगे तो आगे फाइव सिक्स कुछ भी नहीं है, वन के बाद थ्री को लोगे तो आगे अब कुछ है ही नहीं, राइट। ये दोनों तीन के लिए बन सकते थे। दो के लिए अगर एग्जांपल लें तो one two one four one three, फिर two four two three, four के बाद कुछ भी नहीं होगा। टोटल पांच बंदे बने, यहाँ पांच रखा हुआ है, ठीक है। सो अभी इसको एक टेस्ट केस के लिए और देखते हैं एग्जैक्टली इसी चीज को, और फिर से कोड में लिखते हैं, ठीक है यार। तो अभी मेरे पास जो एरे है ना, ये हमारा टेस्ट केस वाला था one two three five four. इसके लिए देखते हैं कैसे काम होगा। तो ये वाले बंदे को उठा के ले आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली वन का इंफॉर्मेशन होगा। मेरे पास क्या है, वन से लेकर के फाइव तक बंदे हैं, तो वन का इंफॉर्मेशन यहाँ पे, टू का यहाँ पे, थ्री फोर और फाइव का यहाँ पे, ठीक है। इसको यहाँ पे ले आओ, थ्री के लिए यहाँ ले आओ, चलो ठीक है, फोर के लिए यहाँ पर आ गया, राइट। अब दो दो बंदे का आंसर ऊपर पड़ा होगा, ठीक है। तो इन दोनों का यहाँ पे होगा, इन दोनों का यहाँ पे होगा, और ये बंदा रह जाएगा। तो यहाँ पर सेगमेंट ट्री हमें पता है कि ऑटोमेटिकली कॉन्फ़िगर कर लेता है, राइट। स्टार्ट और एंड के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली वो कॉन्फ़िगर कर लेता है। चलो एक बार इसको बना ही लेते हैं पूरा पूरा। सबसे पहले जो रूट होगा ना, रूट से बनाना शुरू करते हैं। आ, इसको ऊपर कर दो। ये बेसिकली कितने रेंज को डिनोट कर रहा है, तो ये वन से लेकर के फाइव तक के बंदे को डिनोट कर रहा है, ठीक है। अब अगेन इसका लेफ्ट और राइट कितने कितने को डिनोट करेंगे, तो वन से फाइव, तो वन से थ्री, ठीक है। यहाँ आ गया एक नोड, ये बंदा बेसिकली वन से लेकर के थ्री तक को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पर एक बंदा आ जाएगा जो थ्री से आगे वाले को करेगा, ये वन से लेकर के थ्री वाले को कर रहा है और ये फोर से लेकर के फाइव वाले को, ठीक है। तो इसके अंदर तो दो ही बंदे आ पाएंगे, ये हमें पता है।
ठीक है, ये फोर को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये वाला फाइव को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पर थोड़े बंदे बढ़ जाएँगे। वन से लेकर के थ्री तो इसका जो लेफ़्ट है वन टू इसको कर देते हैं। वन से टू रेंज को डिनोट कर रहा है और यहाँ पर एक बंदा आ जाएगा जो तीन को कर रहा है। ठीक है, ये वाला फोर था, ये वाला फाइव था और ये वाला थ्री है और फिर ऐसे ही इसके नीचे फिर दो और बंदे बन जाएँगे, वन और टू, वन टू, यहाँ पे थ्री, फोर और फाइव, राइट। सेगमेंट्स को मिटा दो। ठीक है, अभी इस पे काम करते हैं, राइट। तो ये वाला मेरा एरे था, ठीक है। सबसे पहले वन का काम आएगा, तो वन क्या करेगा, ये मंगाएगा वन से लेकर के जीरो। ऑफ कोर्स ये फिर से वैलिड नहीं है, तो इस पे हम लोग क्या करेंगे, इस पे हम लोग अलग से हैंडल करके, चलो हैंडल ही कर लेंगे अलग से, ठीक है। के इक्वल्स टू वन, टू और थ्री, यहाँ पर वन जीरो जीरो लगा देंगे, तो ये अपडेट होगा वन जीरो जीरो, यहाँ पर वन आ जाएगा, यहाँ पर वन आ जाएगा, यहाँ पर वन आ जाएगा, राइट। फिर टू पे काम करने जाएँगे, टू क्या करेगा, टू वन से लेकर के वन तक के सम को मंगाएगा, यहाँ पर वन से वन तक का सम Segment Tree मुझे लाके दे देगा, ठीक है। बेसिकली क्वेरी फंक्शन में थोड़ा सा हमें बदलना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, लेफ्ट से जो रिजल्ट आया और राइट से जो रिजल्ट आया उसके के इक्वल्स टू वन वन वाले को ऐड कर दो, टू टू वाले को ऐड कर दो, थ्री थ्री वाले को ऐड कर दो, तो आपका रिजल्ट बन जाएगा। यही हमारा क्वेरी फंक्शन में चेंजेस होगा बस, ठीक है। ऑलराइट, तो ये काम हो गया। यहाँ पर के इक्वल्स टू वन पे वन पड़ा था तो वो यहाँ पर टू पे आ जाएगा, के इक्वल्स टू टू पे जीरो पड़ा था तो जीरो थ्री पे आ जाएगा, ठीक है। और वन पे के इक्वल्स टू वन पे तो वन आता ही आता है। हमने आंसर बना लिया, अब Segment Tree पे डाल दो वन टू जीरो, ठीक है। फिर तीन पे गए, तीन क्या करेगा, वन से लेकर के टू तक का सम मंगा लेगा, वन से लेकर के टू, मैंने इसको अप टू डेट नहीं किया, वन प्लस वन टू हो गया और यहाँ पर टू रखा हुआ है इसके, टू नहीं होगा वो। आ, ये वाला के इक्वल्स टू वन पे वन रखा था, यहाँ पर भी वन ही होगा, मिस्टेक।
वन, यहाँ पर टू वन टू वन और टू वन, राइट। अब तीन अपना आंसर मंगाएगा कि यार वन और टू वाले को ऐड करके ले आओ, तो वन और टू का सम हमें पता है, यहाँ पर दोनों का सम टू है तो इसके के इक्वल टू पे आ जाएगा। ज़ीरो प्लस वन वन होता है तो थ्री पे आ जाएगा, राइट, और वन पे तो वन आएगा ही आएगा, वन टू वन आ जाएगा बेसिकली थ्री वाले पे, तो यहाँ पर वन टू वन थ्री वाले पे डाल देगा ये। फिर वन टू थ्री इन तीनों का सम अपडेट बेसिकली ये होगा, राइट। ये वन से लेकर के थ्री तक को रिप्रेजेंट कर रहा था, ये बंदा बदल जाएगा, ये क्या हो जाएगा, तो two plus one three, two plus one three और लास्ट पे zero plus one one, right. और ये यहाँ पर भी चेंजेस हो जाएगा, थ्री थ्री और वन। फाइव की बारी आई तो वन से लेकर के फोर तक को मंगाएगा। फोर अभी ना अपना आंसर बनाया ही नहीं है, फोर पे सारा कुछ जीरो पड़ा हुआ है, राइट, कोई भी चेंजेस नहीं करेगा ये, ठीक है। वन से लेकर के फोर तक का सम मंगाएँगे तो ये वाला नोड अभी पूरा पूरा रिप्रेजेंट कर रहा है, तीन तक का सम यहाँ से आ जाएगा, फोर यहाँ पर से जीरो जीरो रिटर्न आ जाएगा, राइट, तो यही सम हो जाएगा। तीन यहाँ पर आ जाएगा, फिर टू पे तीन है तो वो के इक्वल टू थ्री पे चला जाएगा और यहाँ पर तो वन आता ही है, ठीक है। वन थ्री थ्री, राइट, ये सही है, हाँ बिल्कुल सही है, वन थ्री थ्री, ठीक है। तो फाइव पे ये वाले आंसर को डाल दो, one three three, right. Four की बारी, वन से लेकर के थ्री तक का मंगाएगा ये सम, तो अगेन इसको अप टू डेट नहीं किया, one three three, three plus one four, three plus three six, one plus three four, right. One से लेकर के थ्री तक का सम ला दो तो ये वाला नोड के पास वन से थ्री तक का सम है। के इक्वल्स टू वन पे थ्री पड़ा था तो के इक्वल्स टू टू पे आ जाएगा थ्री, के इक्वल्स टू टू पे थ्री पड़ा था तो के इक्वल्स टू थ्री पे आ जाएगा थ्री, और वन वे यहाँ पर आ जाएगा, राइट। इसका भी आंसर वन थ्री थ्री आया, तो वन थ्री थ्री। अब सेगमेंट्री इस पूरे को जोड़ देगा, ठीक है, one plus one two, three plus three six, three plus three six, यहाँ पर भी three plus two five, three plus six nine और वन प्लस सिक्स सेवन, ठीक है। ये पूरा पूरा काम हो गया हमारा, राइट। सो इसको हम कैसे लिखेंगे ये देख लेते हैं। सबसे पहले तो मुझे ना अब इसे एक्चुअली में बिल्ड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बिल्ड पे यहाँ पर क्या बनता है, यहाँ पर एक एरे बनता है जो कि बाय डिफॉल्ट जीरो जीरो पड़ा होता है पूरा पूरा, राइट। तो एरे पे एरे बना लो, java पे एरे बना लो, तो वही जीरो सेट कर देगा, ठीक है। ये जो प्रीवियस वाला कोड है इसको हटा ही देते हैं पहले।
यहाँ पर अपना काम करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर सारा काम लॉन्ग पे होने वाला है, तो ट्री जो बनेगा Segment Tree वो भी लॉन्ग टाइप का बन जाएगा। लॉन्ग का टू डी ट्री बन गया, इक्वल्स टू इक्वल्स टू कुछ भी नहीं, tree equals to new long four into N का बन जाएगा। और सभी बंदों के पास क्या क्या एलिमेंट होंगे, तो के प्लस वन एलिमेंट्स होंगे, राइट। जीरोथ इंडेक्स, फिर one index, two index, three index करते हुए के इंडेक्स तक। ठीक है, ये काम हो गया कंप्लीट। एरे यहाँ पर नहीं बनाना मुझे, उसको मैं बाहर बना देता हूँ, स्टैटिक एरे बनाना पड़ेगा। एक्चुअली मैं स्टैटिक एरे बाहर बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं थी, चलो कोई बात नहीं। ठीक है, तो बिल्ड तो ये हो गया अपने आप ही। मुझे क्या करना है, तो for int i equals to zero से लेकर के i is less than n तक जाएँगे। सबसे पहले अगर ये वन है तो अगर i array of i, array of i equal equals to one है, तो बेसिकली मुझे क्या चाहिए था, मैं जीरो से लेकर के जीरो एलिमेंट्स ही नहीं है, राइट। यहाँ पर अपना आंसर खुद ही बना लूंगा। यहाँ पर एक आंसर वाला भी बंदा बना लेते हैं, लॉन्ग आंसर, आंसर के वन इंडेक्स पे वन रख दिया। ठीक है, अदरवाइज यहाँ पर हम क्वेरी करेंगे एक रेंज पे। रेंज कहाँ से शुरू होता है, तो वन से शुरू होता है और array of i minus one पे खत्म होता है। ठीक है, ऑल राइट, तो answer equals to query, node को वन दे दिया, स्टार्ट और एंड कहाँ पे होता है वो, तो वन पे स्टार्ट होता है, एंड पे एंड होता है। और फिर मुझे कितना का आंसर चाहिए, तो मुझे आंसर चाहिए वन से लेकर के array of i minus one. ठीक है, ये मुझे ला के दे देगा एक लॉन्ग टाइप का एरे जिसके वन पे मैं जाके वन रख दूंगा। ठीक है, एक्चुअली यहाँ पर तो नहीं रखूंगा, आ, ये तो क्वेरी का आंसर है, राइट। आ, ये क्वेरी का आंसर है, आ, सम, सम होगा बेसिकली ये। यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा देखो तो बेसिकली जब आप वन से थ्री तक का सम मंगाते हो तो ये वाला एरे आपको मिल जाता है, राइट। लेकिन ये आपका आंसर थोड़े है, ये जीरोथ पे जो वन पे जो पड़ा है वो टू पे आएगा, टू पे जो पड़ा है वो थ्री पे आएगा, ये आपका आंसर होता है, राइट। यहाँ पर जो सम वाला आया है, मैं एक आंसर को इनिशियलाइज करूंगा पहले न्यू लॉन्ग के प्लस वन तक का, और फिर आंसर पे सभी को कॉपी कर दूंगा। तो int i equals to two से लेकर के i less than के तक, लेस देन इक्वल टू के तक, आई प्लस प्लस, यहाँ पर मैं कॉपी क्या करूँगा तो answer of i equals to sum of i minus one ठीक है? Sum of i minus one one index को सबसे पहले ये टू के लिए काम करेगा तो अपने टू इंडेक्स पे सम का वन इंडेक्स डाल दूँगा। अपने थर्ड इंडेक्स पे सम का टू इंडेक्स डाल दूँगा। राइट ये काम कंप्लीट हो जाएगा। फिर अगेन मैं आंसर के वन इंडेक्स पे वन रख दूँगा। वो तो आता ही आता है। राइट जब ये काम हो जाए तो इस पॉइंट इस पॉइंट पे भी मैंने अपना आंसर बना लिया। आ, उसको बस इनिशलाइज ही नहीं किया। न्यू लॉन्ग न्यू लॉन्ग ये बनेगा के प्लस वन लेंथ का और उसके वन पे वन होगा। ठीक है? वन पे वन होगा तो दोनों जगह करना पड़ रहा है। एक जगह भी कर सकते हो आप चाहो तो। और इनिशलाइज भी चाहो तो एक जगह कर सकते हो। ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ पर मेरा आंसर बन चुका है तो मैं क्या करूँगा? अपडेट कर दूँगा। वन कॉमा वो स्टार्ट कहाँ से होता है? तो वन स्टार्ट होता है एंड पे एंड होता है। कौन से वैल्यू को अपडेट करना है? तो वैल्यू एरे ऑफ़ आई पे जा करके इस वाले आंसर को रख देना है। ठीक है? और लास्ट पे बिल्कुल क्या होगा? तो लास्ट पे मेरे ट्री के वन इंडेक्स पे केथ इंडेक्स पे ट्री के वन इंडेक्स के केथ इंडेक्स पे मेरा आंसर बड़ा होगा। ओके ओवरऑल आंसर कहाँ पे है? तो ट्री के वनत बेसिकली सबका रूट उसके केथ इंडेक्स पे। ठीक है, अभी हम काम करते हैं अपडेट और क्वेरी फ़ंक्शन। तो अपडेट पे पहले काम करते हैं। अपडेट पे क्या करना होगा? स्टैटिक वॉइड कुछ रिटर्न नहीं आएगा। नोड स्टार्ट एंड इस वैल्यू पे जाके आपको ये वाले लॉन्ग को रख देना है। ठीक है, यहाँ पर अपडेट देखो तो नोड का इंफॉर्मेशन पहले तो आ गया तीनों बंदे, फिर इस वाले आईथ वैल्यू पे जाके मुझे इस आंसर को रखना है, राइट। तो फिर से काम करते हैं। अगर ये स्टार्ट इक्वल्स टू एंड मतलब हम सही जगह पे पहुँच गए हैं, तो ट्री का नोड इक्वल्स टू आंसर रख दिया। अदरवाइज़ लेफ़्ट पे जाना है राइट पे जाना है। तो Int mid equals to start plus end upon two. यहाँ पर चेक कर लेंगे, अगर एस टी ये मिड जो है वो लेफ़्ट पे पड़ता है, ठीक है। लेफ़्ट बेसिकली वैल्यू जो होगा, वैल्यू जो है वो लेफ़्ट पे पड़ता है। लेफ़्ट होता है स्टार्ट से लेकर के मिड तक, तो स्टार्ट से बड़ा और ये मिड से छोटा होना चाहिए, value is less than equals to mid, ठीक है। तो वो मेरे लेफ़्ट पे है। लेफ़्ट का node into two start end, तो स्टार्ट से मिड तक होगा, वैल्यू पे जाके आंसर को रख दो।
Otherwise node into two plus one mid plus one and value पे जाके आंसर को रख दो। ठीक है, दोनों में से जो भी होगा फिर मैं क्या करूंगा, मैं अपने आंसर को अपडेट करूंगा, राइट। तो इसके लिए ना एक अलग से फंक्शन बना देते हैं, बेसिकली कॉपी सम, ऐसा कुछ सम कर दो, किनको सम कर दो, तो tree of node into two left child, tree of node into two plus one right child, इसको सम कर दो और रिजल्ट को, रिजल्ट को अपना इंडेक्स भी दे देता हूं मैं, या फिर ये मुझे खुद ही रिटर्न कर देगा, tree of node equals to ऐसा कुछ। ठीक है, सम ऊपर कर लेते हैं, इसको के भी देना पड़ेगा मुझे, राइट, स्टैटिक वॉइड, या फिर के देने की रिक्वायरमेंट नहीं भी है। Sum long left long right, और बस यही दोनों बंदे हैं। लॉन्ग आंसर बन जाएगा एक, के की वैल्यू कितनी है, तो स्टैटिक नहीं बनाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलो स्टैटिक ही कर देते हैं के को। ठीक है, तो एक मैं आंसर बनाऊंगा के प्लस वन लेंथ का, के प्लस वन का आंसर बना। अब मैं कॉपी कर लूंगा पूरे डेटा को, तो वन से लेकर के less than equals to K तक को कॉपी कर लो, answer of I equals to L I plus R I, और फिर रिटर्न कर दो आंसर, राइट। ये काम कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद एक और काम रह जाता है, क्वेरी फंक्शन, राइट। क्वेरी पे static void query node start end और एल से आर रेंज मिलेगा, राइट। क्वेरी फंक्शन यहाँ पे है, ये रहा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या ही काम करना है हमें यार, अगर start equal equal to end हो जाए तो आप ही आंसर हो, अगर आप पूरे पूरे रेंज के अंदर आते हो, left is less than equal to start and end, end is less than equals to right, तो भी आप ही आंसर हो, यहाँ पे वॉइड नहीं होगा।
लॉन्ग का एरे होगा। अदरवाइज लेफ्ट राइट दोनों को मांग लो answer. Start plus end upon two और long left answer equals to query node into two start से मिड एल कॉमा आर और ऐसे ही राइट का भी आंसर मिल जाएगा। Node into two plus one mid plus one से लेकर के एंड। ठीक है, फिर मैं क्या करूँगा, मैं रिटर्न कर दूंगा सम फंक्शन को एल ए और आर ए को दे दो। ठीक है, ये सम फंक्शन एक नया एरे बना लेगा और इन सभी बंदों को कॉपी भी कर देगा। ठीक है, बेसिकली सम करके वहाँ पे रख देगा और उस चीज़ की मुझे रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो अभी ले देखिए ये पूरा पूरा काम कंप्लीट लग रहा है। इसको वेरीफाई करने की आवश्यकता है, तो गलतियां हैं कहीं पे। थर्टी फोर लाइन, क्या गलती है इस पे, तो एक्सपेक्टेड इंट, अभी भी गलती है, new int not an assignment, ये नहीं आएगा यहाँ पे। वैसे इसको आप स्टैटिक बनाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। और इनकम्पैटिबल टाइप रिटर्न वैल्यू, ठीक है, लाइन नंबर सोलह पे लॉन्ग का एरे रिटर्न होगा सम फंक्शन से। अभी भी गलती है, seventy four variable I is already defined. हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पर आई डिफाइन कर दिया, यहाँ पर फिर से कर दिया, राइट। इसको बदल के एल कर देते हैं, गलती आंसर आ गया। तो इसको एक बार देखते हैं कहाँ पे गलती है। इससे पहले आप यहाँ पर से काम शुरू करते हैं। एरे ऑफ आई वन है तो अपना आंसर लॉन्ग इतना और यहाँ पर वन रख दिया। ठीक है, ये तो बिल्कुल करेक्ट है। अदरवाइज यहाँ पर मैंने वन से लेकर के array of I minus one तक का रेंज का मैंने सम मंगाया, फिर अपना आंसर जीरो जीरो है पूरा पूरा, उस पर सम के वैल्यू को रख दिया। ठीक है, सम के एल माइनस वन वैल्यू को अपने एल पे रख दिया और वन पे वन रख दिया। उसके बाद अपडेट कर दिया, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, एरे ऑफ आई वाले वैल्यू पे आंसर को जाके रख दो बोला, राइट, ये तो बिल्कुल करेक्ट है। फिर वन रूट होता है, केथ इंडेक्स पे मेरा आंसर होता है। क्वेरी और अपडेट इन सभी को देख लेते हैं।
स्टार्ट एंड बराबर हैं तो नोड पे जाके आंसर कर दिया। Start plus end on two. अगर ये स्टार्ट और मिड के बीच पे आता है वैल्यू तो लेफ़्ट पे चले गए, स्टार्ट से मिड वैल्यू पे आंसर रख दो, अदरवाइज राइट पे चले गए और फिर अपने वैल्यू को बिल्कुल ये करेक्ट कर लेगा। सम फ़ंक्शन सही है, एल आर लिया, के प्लस वन का एरे बना दिया, वन से लेकर के तक सभी को फिर ऐड कर दिया। क्वेरी में गलत कॉल लगती हैं, ये हमने हैंडल नहीं किया है। यहाँ पर कुछ गलत कॉल लगेंगी तो इसको भी हैंडल कर लेते हैं। अगर क्या रेंज था, आ, मेरे रेंज के बाहर आते हैं, end is less than R L और start is less than R is less than start, ठीक है। पहले ही एंड हो गया या बाद में स्टार्ट हो रहा है तो इसकी ज़रूरत नहीं है। लॉन्ग के प्लस वन, सभी बंदे ज़ीरो ज़ीरो होंगे, राइट, ये कोई भी फ़र्क नहीं करेगा। अभी तो और भी ज़्यादा गलत हो गया आंसर। आ, यार गलती एक मिल गई, यहाँ पर array of I minus one मैंने कर दिया, array of I minus one करना था, राइट। और एक और गलती यहाँ पर मिली, मैंने जो ट्री बनाया है वो टू इंटू एन का बनाया है, ये फोर इंटू एन होगा, राइट। तो ये काम इनफ था, ट्राई करके देखते हैं इसे फिर से। अभी एक्सेप्टेड आ रहा है तो इसको सबमिट करके देखते हैं, सभी टेस्ट केस पे चलेगा, टीएलई आएगा या नहीं आएगा। तो टीएलई नहीं आएगा, राइट। एक बार आप इसके टाइम वाले को देख लो। इससे पहले जब हमने सबमिट किया था तो उसने 4.234 इतना समय लगाया, फिर टीएलई हुआ। अभी 1.126, ठीक है, ये काफ़ी कम है उससे, उसके कंपैरिजन पे। और इससे पहले जब मैंने सबमिट किया था तो इसने वो भी नहीं लगाया था, ठीक है। एक बार एक बार और देख लेते हैं। तो अभी वन थ्री और भी ज़्यादा हो गया, चलो ठीक है यार, कोई बात नहीं, राइट। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। डीपी में हमने जो पहले सॉल्यूशन डीपी का था उसमें बेसिकली रेंज का कुछ काम हो रहा था, राइट, कुछ रेंजेस का काम हो रहा था, उसको हमने Segment Tree से ऑप्टिमाइज किया, ठीक है। ऐसे ढेर सारे वीडियो और आने वाले हैं डीपी और Segment Tree वाले, ठीक है। सो मिलते हैं उन videos पे। अगर आपको ये वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.